यहाँ पर मुझे एक piecewise defined function given है, यानी कि वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, और मुझे पूछा जा रहा है कि इस फंक्शन की domain और range क्या है, यानी कि मुझे इसकी domain domain और range निकालनी है। तो domain का मतलब हुआ कि वो सारी वैल्यूज़ जिस पे इसका एक डिफाइंड आउटपुट आएगा। तो अगर मैं देखूं कि किस किस वैल्यूज़ पे इसका आउटपुट डिफाइंड है, जैसे मैं इसकी पहली डेफिनेशन देखता हूँ, पहली डेफिनेशन कहती है कि ज़ीरो से लेकर टू तक ये डिफाइंड है और इसका आउटपुट होगा वन। तो यानी कि मैं बोल सकता हूँ इसकी domain में ज़ीरो से टू के बीच में बहुत सारे पॉइंट्स जो हैं वो सारे आएंगे। हाँ, ज़ीरो नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर zero is less than x लिखा हुआ है, यहाँ इक्वल टू का साइन नहीं है, तो ज़ीरो को यहाँ से मुझे हटाना पड़ेगा, पर ज़ीरो से लेकर टू तक सारी वैल्यूज़ पे ये डिफाइंड है। वैसे ही मैं देखूँ ये टू से लेकर सिक्स तक भी डिफाइंड है। हाँ, डेफिनेशन अलग है, इसकी वैल्यू वन थी ज़ीरो से टू में और फाइव है टू से सिक्स में, बट इन दोनों इंटरवल्स में ये डिफाइंड है। और यहाँ पर भी मैं देखूंगा तो टू और सिक्स यहाँ पर ओपन है, यानी कि इसकी वैल्यू टू और सिक्स नहीं ले रही है। फिर अगर मैं तीसरी डेफिनेशन देखूं तो वो कहती है सिक्स से इलेवन तक भी ये डिफाइंड है, सिक्स से सिक्स से इलेवन तक इसकी वैल्यू है माइनस सेवन। तो इन तीनों डेफिनेशन के हिसाब से मैं बोलूँगा, अगर इन तीनों का अगर मुझे सम करना हो और मुझे बोलना हो कि वो सारी वैल्यूज़ जिस पे एक्स डिफाइंड है वो क्या होंगी, तो अगर मैं ज़ीरो से काउंट करना शुरू करूँ तो ज़ीरो से टू पे डिफाइंड है, फिर टू से सिक्स पे भी डिफाइंड है और फिर सिक्स से इलेवन पे भी डिफाइंड है। ये जो पॉइंट है ज़ीरो, ये इस पे डिफाइंड नहीं है मेरा फंक्शन, टू पे यहाँ डिफाइंड है, सिक्स पे यहाँ डिफाइंड है और इलेवन पे यहाँ डिफाइंड है। तो मैं इसकी domain अगर बोलूँ तो वो हो जाएगी, अगर मैं इसको सेट फॉर्म में लिखूँ तो वो हो जाएगी x belongs to real, x belongs to real such that, such that x belongs to zero को मुझे ओपन करना होगा से लेकर इलेवन, और इलेवन को यहाँ मैं क्लोज कर दूंगा। तो ये मेरी हो जाएगी domain, यानी कि ज़ीरो से इलेवन तक excluding zero and including eleven, zero से इलेवन तक सारी वैल्यूज़ पे इसका कोई ना कोई आउटपुट आएगा। और जहाँ तक बात range की है, मैं range को दूसरे कलर से करता हूँ, जहाँ तक बात range की है तो range का मतलब वो, वो सारे आउटपुट्स जो ये फंक्शन देगा। तो इसमें कोई भी वैल्यू लो एक्स की ज़ीरो से इलेवन तक मुझे तीन ही तरह के आउटपुट मिलेंगे, या तो वन मिलेगा, या फाइव मिलेगा, या माइनस सेवन मिलेगा। इसके अलावा मुझे कोई आउटपुट मिल नहीं रहा। तो यानी कि इसकी range हो जाएगी एक छोटा सा सेट जिसमें तीन वैल्यूज़ हैं, एक है वन, एक है फाइव और एक है माइनस सेवन। तो ये हो जाएगी domain और ये हो जाएगी range इस piecewise defined फंक्शन की।